हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मेरा नाम है मुकेश, आप लोग देख रहे हैं रियांशु टेक्निकल। रियांशु टेक्निकल में आप लोग को बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में आप लोग को बताने वाले हैं कि गूगल मैप का सर्च हिस्टोरी कैसे डिलीट करेंगे। कभी भी हम लोग कहीं पे जाना होता है तो सर्च करते हैं, बहुत सारा गूगल मैप का हिस्टोरी जो होता है बहुत सारा फ़ोन में मेरा हो जाता है, तो उसको हम लोग को डिलीट करना होता है तो हम लोग परमानेंटली हमेशा के लिए ऑल डिलीट उसको कैसे कर सकते हैं, इस वीडियो के माध्यम से आप लोग को बताने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले हम लोग को क्या करना होगा, अपना गूगल मैप्स जो है गूगल मैप्स को ओपन करना होगा। यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं मेरा गूगल मैप्स यहाँ पे शो हो रहा है। तो क्या करेंगे, सबसे पहले हम अपना गूगल मैप्स को यहाँ से हम लोग ओपन करेंगे। जैसे हम लोग गूगल मैप्स को ओपन करते हैं तो कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाता है। अगर हम लोग जब भी सर्च में सर्च में यहाँ पे हम लोग सर्चिंग करते हैं, बहुत सारा वहाँ पे शो होता है। तो हम लोग जब भी यहाँ पे ओपन करते हैं तो कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाता है। ओपन होने के बाद हम लोग को डिलीट करना है तो कैसे हम लोग करेंगे, सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, राइट साइड में जो लोगो है यहाँ पे आप लोग लोगो देख पा रहे हैं, हम लोग लोगो पर क्लिक करेंगे। जैसे हम लोगों पर क्लिक करेंगे कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। उसके बाद हम लोग को क्या करना है, स्क्रॉल करके थोड़ा सा नीचे में आना है। यहाँ से आप लोग देख पाएंगे सेटिंग वाला ऑप्शन है, यहाँ पे देख पा रहे हैं सेटिंग। आपको क्या करना है, सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा कुछ इस तरह के इंटरफेस ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, स्क्रॉल करके आप नीचे में थोड़ा सा आइएगा। उसके बाद यहाँ पे आप देख पाइएगा मैप हिस्टोरी, यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं मैप हिस्टोरी का ऑप्शन यहाँ पे शो हो रहा है। जो भी हम लोग सर्च करते हैं यहाँ पे टोटली हम लोग को देखने को मिलेगा। तो क्या करेंगे, इसमें हम लोग क्लिक करेंगे। जैसे इस पर क्लिक किए हैं आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं यहाँ पे लोडिंग हो चुका है कि मैप हिस्टोरी यहाँ पे शो हो रहा है। थोड़ा सा स्क्रॉल करके वो नीचे में दिखा दे रहा है कि आप लोग देख पा रहे हैं जितना हम सर्च किए हैं यहाँ पे सब यहाँ पे शो हो रहा है। तो इस तरह से हम स्क्रॉल करके टोटली यहाँ से देख सकते हैं। अगर हम लोग को डिलीट करना है, अगर ऑटो में ऑटो भी डिलीट करने का यहाँ पे ऑप्शन है, यहाँ पे आपको दिखा दे रहा है, यहाँ पे देख पा रहे हैं। अगर आप डिलीट नहीं करना चाहते हैं ऑटोमेटिक भी यहाँ से डिलीट हो जाएगा। इसमें जैसे आप क्लिक कीजिएगा यहाँ पे छोटा सा आइकन है, इस पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे इस पर क्लिक कीजिएगा यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं तीन ठो ऑप्शन है। अगर तीन मंथ में लगाते हैं तो क्या होगा, तीन मंथ बाद ऑटोमेटिक डिलीट हो जाएगा। अगर अठारह मंथ में आप रखते हैं तो अठारह मंथ बाद ऑटोमेटिक डिलीट हो जाएगा। अगर छत्तीस मंथ रखते हैं तो छत्तीस मंथ बाद ऑटोमेटिक डिलीट हो जाएगा। अगर ऑल डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ से सिंपली सी बैक एक बार आ जाइएगा। बैक आने के बाद जिस तरह से ओपन हम किए हैं यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे देख पाएंगे डिलीट करने का ऑप्शन है, डिलीट का ऑप्शन यहाँ पे शो हो रहा है राइट साइड में, यहाँ पे देख पा रहे हैं नीचे में। तो क्या करना है, आपको डिलीट पे क्लिक करना है। जैसे आप डिलीट पे क्लिक कीजिएगा यहाँ पे चार ठो ऑप्शन शो हो रहा है, ऑटो डिलीट, डिलीट ऑल। तो हम लोग को क्या करना है, ये आज के डिलीट करना है, तो हम लोग को क्या करना है, डिलीट ऑल टाइम का करना है। तो डिलीट ऑल टाइम के जब करना है तो डिलीट ऑल टाइम वाला ऑप्शन यहाँ पे शो हो रहा है। तो हम लोग क्या करेंगे, डिलीट ऑल पे क्लिक करेंगे।
करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा। फिर से नीचे साइड में आप लोग देख पा रहे हैं, यहाँ पे राइट साइड में, यहाँ पे देख पा रहे हैं राइट साइड में डिलीट करने का ऑप्शन यहाँ पे आ रहा है, तो राइट में हम लोग डिलीट पे क्लिक करेंगे। फिर ओके करने का ऑप्शन आया तो हम लोग क्या करेंगे, ओके पे क्लिक कर देंगे। जैसे हम लोग क्लिक करेंगे यहाँ पे देख पा रहे हैं नो एक्टिविटी, तो क्या होगा, मेरा गूगल मैप की जो सर्च हिस्टोरी है टोटल यहाँ पे सिंपली सी डिलीट हो गया। तो इस तरह से अपना भी गूगल मैप का सर्च हिस्टोरी ऑटोमेटिक या ऑल डिलीट आप लोग कर सकते हैं। चलिए उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगा है। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you for watching video.